हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का GS crux में। आज के इस वीडियो में हम देखेंगे tributes being paid to Indian Bodo social activist. तो Indian Bodo social activist जो थे श्री उपेंद्र नाथ ब्रह्म जी, इनके नाम पे जो है एक इंस्टीट्यूट खोला गया है और इस तरह इन्हें ऑनर किया गया है, इन्हें ट्रिब्यूट दिया गया है इनके नाम का इंस्टीट्यूट खोलकर। तो उपेंद्र नाथ ब्रह्म जो थे, इनका टाइम पीरियड जो था 1956 से 1990 तक था और इन्हें Indian Bodo social activist भी कहा जाता है और ये फार्मर प्रेसिडेंट भी थे ऑल बोडो स्टूडेंट्स यूनियन के। आ, इनका जो टाइटल जो है बोडोफा मिला था और बोडोफा का मतलब होता है गार्जियन ऑफ बोडोस और ये इन्हें मिला था एट्थ में 1990 को। आ, ये टाइटल जो है बोडोफा की मिली हुई थी। ये टाइटल इसलिए मिली थी इनको क्योंकि इनका जो विजन था, जो लीडरशिप जो इनमें दिखती थी वो बिल्कुल ही बोडो के लिए होती थी और ऑल बोडो स्टूडेंट्स यूनियन की ये प्रेसिडेंट भी बने थे। तो इनके विचार जो है बोडो ट्राइब को इनके इथेनॉल इथनो लिंग्विस्टिक जो इनका कल्चर है उसको बचाने का प्रयास किया था, इसीलिए इनको गार्जियन ऑफ बोडोज भी कहा जाता है। अब जो इनकी लाइफ है उसे सेलिब्रेट की जाती है हर साल एनिवर्सरी ऑफ डेथ के दिन, जब इनकी डेथ हुई थी उस दिन जो है एनिवर्सरी ऑफ डेथ मनाया जाता है और ये जो है उसी दिन बोडोफा डे भी सेलिब्रेट किया जाता है। बोडोफा यानी गार्जियन ऑफ द बोडोस। अब बोडोज के बारे में देखें तो बोडोज जो है लार्जेस्ट इथनो लिंग्विस्टिक ग्रुप है आसाम में। आसाम में सबसे बड़ा लिंग्विस्टिक ग्रुप है और ये जो आप देख सकते हैं ये लाल वाला पोर्शन, ये पूरा यहाँ से यहाँ तक, ये जो है ये बोडो लैंड है। बोडो पीपल्स यहाँ पे रहते हैं। बीच में क्या हुआ था कि आ, ये लोग सेपरेट स्टेट की मांग कर रहे थे, लेकिन कुछ नेगोशिएशन हुआ जिसमें कि अमित शाह भी गए थे, तो उनके साथ कुछ नेगोशिएशन हुआ था। इसमें जाकर फिर ये धरना प्रदर्शन होता था, आ, सारी चीज़ें होती थी, उसे जो है बंद किया गया। अब बोडो जो थे ये लार्जेस्ट इथनो लिंग्विस्टिक ग्रुप थे, ग्रुप थे आसाम में और मेनली जो है ये बोडोलैंड टेरिटरी रीजन आसाम के जो है वहीं पे कंसंट्रेटेड है, वहीं पे मेनली रहते हैं। बोडो जो है ये Tibet Burmese speaking ethnic group है और ये बोडो लैंग्वेज ही बोलते हैं। The Bodo people speaks Bodo language, तो ये लोग बोडो लैंग्वेज बोलते हैं और इसी बोडो लैंग्वेज को हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में भी ऐड किया गया है। जो 22 भाषाएं हैं उसमें एक भाषा जो है बोडो लैंग्वेज है।
अब जो बोडो पीपल हैं, ये six schedule of the Indian constitution में आते हैं और इन्हें एक्स्ट्रा प्रोटेक्शन मिलती है प्रेसिडेंट के थ्रू। तो ये हमने बोडो ट्राइब के बारे में देखा और हमने देखा कि किस प्रकार श्री उपेंद्र नाथ ब्रह्मा जी को सम्मानित किया गया। और ये जीएस प्रीलिम सेक्शन और जीएस पेपर वन के कल्चर पार्ट में इससे रिलेटेड क्वेश्चन पूछ सकता है। तो मिलते हैं अगले वीडियो में कुछ नई चीज़ों के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।